ॐ नमः शिवाय, शिवजी सदा सहाय। ॐ नमः शिवाय, Guruji सदा सहाय।
जय Guruji, शुक्राना Guruji. जय Guruji. प्यारी संगत, आप सबको मेरा सादर प्रणाम। और हमारी प्यारी संगत, हमारा गुरु परिवार जो इंटरनेट के थ्रू ग्लोबली आज Guruji की ब्लेसिंग्स और संगत की ब्लेसिंग, सत्संग की ब्लेसिंग ले रहे हैं, उनको भी मेरा सादर प्रणाम। सो, अभी बस पाँच मिनट पहले ही मैं भी एक सेवादार आंटी ने कहा, you know हम लोग जब कोई लाइसेंस प्लेट देखते हैं, जय Guruji, नंबर सेवन, जय जी जय, कुछ भी देखते हैं तो कितना खुश होते हैं, राइट? वो कहती हैं आंटी आज मैंने ऐसी लाइसेंस प्लेट देखी, पहले कभी नहीं देखी थी, बड़ी अच्छी लगी। सो, क्या कृपा, अभी अभी मुझे उन्होंने बताया, तो मैंने कहा कितना अच्छा वर्ड है, हमारे Guruji का ही है ये तो, कृपा। सो, उस कृपा से मुझे एक सत्संग याद आ रहा है कि Guruji की कृपा कैसे होती है। um, ये सत्संग एक्चुअली एक अनिल अंकल ने सुनाया है, मुझे उनका लास्ट नेम नहीं पता, पर ये Guruji की बहुत पुरानी संगत, जब Guruji अपने चोले में बैठा करते थे, तो अनिल अंकल का ये सुनाया हुआ देखा हुआ सत्संग है कि एक आंटी आई, अपना बैग खोला और उसमें से एक सोने का सेट निकाला। Guruji ने कहा ए की? उन्होंने कहा Guruji बच्ची दी शादी दी तैयारियां कर रहे हैं, तुसी ब्लेस करो। Guruji ने कहा उस आंटी नूं दे दो। आप देखिए श्रद्धा और भक्ति, आंटी ने कुछ नहीं सोचा और जिसकी तरफ इशारा किया Guruji ने उन आंटी को दे दिया। <clears throat> दो तीन हफ्ते के बाद फिर आई वही आंटी, फिर बड़ा सारा बैग था, फिर खोल के एक सेट निकाला, Guruji से कहा Guruji ब्लेस ब्लेस करो, कुड़ी दी शादी करनी हैगी। Guruji ने फिर संगत की तरफ देखा, एक और आंटी की तरफ इशारा किया, कहा उसने दे दे। नो क्वेश्चंस आस्क्ड, आंटी ने वो सेट भी दूसरी आंटी को दे दिया। Another couple of weeks passed or maybe a month, the third time auntie came, again big bag, took out a set और फिर से Guruji से कहा Guruji प्लीज़ ब्लेस करो। Guruji ने फिर से वो सेट तीसरी बार एक और आंटी को दिलवा दिया।
बड़ी परप्लेक्स थी पर नो क्वेश्चंस आस्क्ड। अगले महीने फिर आंटी आई, चौथी बार। अब सारी संगत जो वहाँ बैठी हुई थी सबको पता था कि बैग में क्या होना है। फिर से सेट निकाला और गुरुजी से कहा ब्लेस कर दो। गुरुजी कहते जा तैयारियां कर, शादी दी, मुं-, अ, कुड़ी दी शादी दी डेट निकल रही है, और ब्लेस कर दिया सेट। अब आंटी ने पूछा गुरुजी तुसी पहली तीन बारी तो नहीं किया, हुण सॉरी मेरी पंजाबी जैसी भी है। तो गुरुजी ने कहा आपकी बेटी की चार शादियां लिखी थी, मैंने वो तीन जो हैं वो उसके कर्म कटवा दिए, वो सेट मैंने और किसी को दिलवा दिए। ये चौथा set will be the final set for your daughter's blessed wedding. कृपा कर देती है। सो शुक्राना उन आंटी का जिन्होंने मेरे को ये आज बोला, आंटी कृपा की मैंने तो आज लाइसेंस प्लेट देखी और मैंने कहा गुरुजी के कृपा करने के ढंग निराले। And all we have to do is just leave the if but and our so-called beautiful but sometimes over intelligent minds outside. तो अपने उस जब एनालिटिकल माइंड को किंतु परंतु को हम छोड़ दें तो वो जो कृपा की वर्षा होती है गुरु जी की, वो हम सब पे ही होती है। ये भी एक विश्वास की बात है। आज पूनम आंटी अपना सत्संग हमारे साथ शेयर करेंगी, उनकी अपनी blessings. It's a beautiful satsang. आइए आंटी।
जय गुरुजी, संत जी, शुक्राना Guruji for this opportunity. मेरी जर्नी गुरुजी के साथ वैसे तो पता नहीं कब शुरू हुई, लेकिन टू ट्वेंटी सेवनटीन में जब मेरी फैमिली इंडिया से आई और मेरी सिस्टर गुरुजी से बहुत जुड़ी हुई है, सो she said Guruji का मंदिर है तुम्हारे घर के पास and we have to go there. और तब तक I never knew कि ये मंदिर है एडिसन में। और हम वहाँ गए and when they all came we all went there. दो तीन बार गए, बहुत अच्छा लगा, लेकिन जब उन लोग इंडिया वापस गए तो फिर, फिर से छूट गया। फिर uh, उसकी डॉटर मेरे पास आती है <laughs> 2019 में, fast forward to do her masters, और वो because she is connected also to Guruji, वो हर Thursday, मंडे, संडे जाती थी सेवा करने, and many aunties really helped her. They really spoke to her. They used to come pick her up, take her for seva, and she was blessed. उसके थ्रू मैं कनेक्ट हुई and I started going on Thursdays कभी, लेकिन I couldn't go every time because of certain reasons, there were restrictions and ये क्या नया शुरू हो गया है normal way. So बट, um, और काफ़ी बार उधर रोना भी आता था Guruji के दरबार में बैठकर। फिर काफ़ी सेवादार और एक आंटी का <laughs> मैंने मुझे बोला कि you don't have to worry, घर पे कुछ don't make anyone unhappy and don't come here, घर से सुनो और Guruji अपने आप आपको बुलाएंगे। और वो ही हुआ है। एंड आंटी ने जैसे बोला कृपा, I think that कृपा रियली हैपेंड ऑन मी कि, uh, जब से नया मंदिर बना तब से मेरा रेगुलर सेवा एंड आना शुरू हो गया, not only Thursday even Sunday. और अभी खुशी खुशी I can come and there is no restriction. In fact even I get support from the family, even they come on special days but not always. So this is the biggest shukrana to Guruji to giving me this loving family, so many connections, so many relations, everything, but the biggest relation is with him. And I just never want to leave that. और मुझे लगता है कि ये हमेशा रहना चाहिए कि सब पर Guruji ऐसी कृपा करे और अपने जोड़ कर रखे। Uh, also, मेरे बेटे का, uh, last year he graduated and he wanted to, he had done his bio, he, um, graduated in biomedical science, but he wanted to get into become med school. But last year when he did his MCAT, तो उसका score अच्छा नहीं आया. And I was also disappointed, but we said, okay, it's fine. But he got a job, he started working, but he again gave his MCAT. And thanks to Guruji, he got like such a wonderful score, and he just got his admission और अभी शुरू कर देगा अपना MCAT, अपनी journey med school की. So lots of blessings I've got, lots, lots, lots of blessings. But the biggest one is to that he's connected me and kept me near himself always. And thanks to all the sevadars who've always given me this opportunity to come here, do seva, participate in whatever way, and I'm very happy. Thank you, thank you so much, Sangat ji. Shukrana Guruji.
ॐ नमः शिवाय, शिवजी सदा सहाय। ॐ नमः शिवाय, Guruji सदा सहाय।